हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Rajni Agrawal इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में आज हम Field के बारे में पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको ग्रुप, रिंग, इंटीग्रल डोमेन इत्यादि की परिभाषाओं विथ examples के साथ पढ़ाया था। उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां पर जाकर पढ़ सकते हैं। Abstract Algebra में जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक होता है वो होता है हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है ग्रुप। यदि आप लोगों को ग्रुप आ जाता है तो आपको ring, integral domain, field, vector space, पूरी की पूरी बुक का अंदाज़ा हो जाता है कि इसको हम किस तरह से याद कर सकते हैं। तो इसके लिए आप मेरे पिछले वीडियो में जा कर के उसको देख सक-, ग्रुप को आप देख सकते हैं। अभी आज मैं आपको Field की डेफिनेशन बताती हूँ। Field की डेफिनेशन हमारी होती है a ring R with at least two element. Group में हमारा हमेशा एक एलिमेंट होता है, सॉरी, ग्रुप में हमारी एक बाइनरी ऑपरेशन होती है और रिंग में हमारे दो बाइनरी ऑपरेशन होते हैं। इसी तरह से Field में भी हमारे दो बाइनरी ऑपरेशन होते हैं। तो a ring with at least two elements is called a field if it is commutative, it has unity and it such that each non zero element possesses a multiplicative inverse. इसका मतलब ये है कि हमारे पास में जो कोई भी एक रिंग है, उस रिंग में सपोज ये आर हमारे पास में एक रिंग है, उसमें हमारे पास में कुछ अवयव हैं। ये अवयव प्लस और इनटू के लिए जो भी रिंग की डेफिनेशंस थी उसको पूरा करते हैं। साथ में इनटू के लिए क्यूमुटेटिव हैं। पहला क्यूमुटेटिव का मतलब होता है A into B equal to B into A होना चाहिए, यानी कि गुणा के लिए क्रम विनिमय होना चाहिए। साथ में हैज़ यूनिटी, इसका मतलब इसमें एक आइडेंटिटी एलिमेंट होना चाहिए कि हम किसी भी एलिमेंट को उस आइडेंटिटी एलिमेंट से मल्टीप्लाई करें तो सेम एलिमेंट आ जाना चाहिए, तब हम कहेंगे कि ये जो रिंग है ये इसके पास में आइडेंटिटी एलिमेंट है, तो ये Field भी कहलाता है। इसी तरह से एक और थर्ड प्रॉपर्टी इसकी प्रूव होनी चाहिए रिंग के अलावा, is, is such that each non zero element. तो जो हमारा रिंग है उसमें सपोज हमारे पास में ज़ीरो वन टू थ्री इस तरह के एलिमेंट हैं, इसमें से ज़ीरो को हटा दें तो non zero element are without zero, तो जो नॉन जीरो एलिमेंट है केवल इनटू के लिए वो नॉन जीरो एलिमेंट का इन्वर्स भी होना चाहिए, यानी कि A into B equal to one equal to B into A आना चाहिए। That implies inverse of A is B और inverse of B is equal to A. तो इस तरह से अगर हमारे पास में कोई भी एक रिंग है, रिंग का मतलब क्या होता है, जो रिंग की मैंने आपको पिछली वीडियो में प्रॉपर्टीज़ बताई, जितनी भी बताई थी डेफिनेशन की प्रॉपर्टीज़, उन सब के साथ ये तीन कंडीशंस और आ जाएं तो हम ये कहेंगे कि ये एक Field है। जैसे कि इसके जो examples हैं, रिंग के रेशनल नंबर एक Field होता है, इसी तरह से हमारे पास में ये complex number, real number, R plus and into, ये real number, complex number plus and into, ये हमारे सारे सॉरी ये हमारे सारे Field के examples हैं। इसके साथ ही अगर हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं कि अगर हमारे पास में आर कोई एक समुच्चय है जिसमें कम से कम दो अवयव हैं, माना कि R is any set, non empty set लिख लेते हैं हम, इसमें कोई ना कोई अवयव ज़रूर होना चाहिए। माना कि आर कोई हमारा नॉन एम्प्टी सेट है, ठीक है, then are plus के लिए एक क्रम विनिमय ग्रुप होना चाहिए। अब क्रम विनिमय ग्रुप में मैंने आपको पिछली बार बताया था, फर्स्ट क्या होता है, closed, second identity, third associativity, sorry ये सेकंड था, ये थर्ड था, एसोसिएटिविटी यानी सहचार्यता, एक संवृतता, एक तत्समकी अवयव, एक एसोसिएटिव यानी सहचार्यता और इनवर्स और क्यूमुलेटिव यानी क्रम विनिमय। ठीक है, तो ग्रुप की तो ये परिभाषा होती है, साथ में अगर क्रम विनिमय लगा हुआ है तो क्रम विनिमय भी होना चाहिए। तो ये आर प्लस के लिए एक क्रम विनिमय ग्रुप होना चाहिए, आर माइनस जीरो यानी जीरो के अलावा जितने भी अवयव हैं वो इंटू के लिए क्यूमुलेटिव ग्रुप होना चाहिए। साथ में एक डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी होनी चाहिए, A dot B plus C equal to A dot B plus A dot C. अगर ये सारी प्रॉपर्टीज़ को प्रूव करते, ये सारी एक्सियम्स को प्रूव करता है तो हम ये कहते हैं कि ये हमारा एक Field है। तो ये इसके examples हैं और मैं आपको ना आगे एक एग्जांपल बताऊंगी। अब एक नेक्स्ट हम डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, डिवीजन रिंग और skew field. अगर हमारे पास में कोई भी एक रिंग आर है, हमारे पास में कोई एक रिंग ये जो आर है इसमें एटलीस्ट टू एलिमेंट्स होने चाहिए, ये हमारी डिवीजन रिंग कहलाती है या skew field कहलाती है, डिवीजन रिंग या skew field कहलाती है यदि इसमें यूनिटी है, यानी कि मल्टीप्लिकेशन के लिए आइडेंटिटी है और साथ में सारे नॉन जीरो एलिमेंट्स के लिए मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स इसमें उपस्थित है, तब हम ये कहेंगे कि ये हमारा skew field या हमारा डिवीजन रिंग कहलाता है। तो इसमें इसमें और Field में क्या फ़र्क रहा स्टूडेंट्स? इसमें केवल ये फ़र्क रहा कि इसमें क्यूमुलेटिव नहीं है इनटू के लिए, तो इसके लिए इसको हम क्या कह सकते हैं, a commutative division ring is a field. अगर डिवीजन रिंग में ये हमारे पास में डिवीजन रिंग या skew field, डिवीजन या रिंग या skew field अगर हमारे पास में है तो उसे हम Field कब कहेंगे, जब उसमें क्यूमुलेटिव जुड़ जाएगा। तो every field is also division ring. कोई भी जो डिवीजन जो Field है वो डिवीजन रिंग हो सकती है, लेकिन वाइस वर्सा नहीं है। जो डिवीजन रिंग है वो Field कब होगी, जब केवल यदि वो क्यूमुलेटिव हो। तो इस तरह से आज मैंने आपको दो डेफिनेशन पढ़ाई है, division ring, skew field and field. अब इन जो Field के जितने भी examples हैं या रिंग के examples हैं, तो मैंने आपको ग्रुप के, रिंग के, Field के सबके examples कराए हुए हैं। आज मैं Field का ये एग्जाम्पल आपको कराती हूँ। इस एग्जाम्पल में अब ये एक एग्जाम्पल है, क्वेश्चन है ring Z three is equal to zero one two, एक सेट है, योग मॉडुलस थ्री है, इंटू मॉडुलस थ्री है, इज़ अ Field. हमें ये सिद्ध करना है कि ये रिंग जो है ये हमारा Field है। तो मैंने आपको पिछली वीडियो में जो एक दूसरा क्वेश्चन था, जिस क्वेश्चन में सेट हमारे पास में था zero one two three and four in plus five, योग modulus five and into modulus five, ये वाला जो सेट था इसका मैंने आपको एग्जांपल से आपको रिंग के बारे में बताया था। वैसे ही हमको आज यहाँ पर इसके लिए करना है, सिर्फ यहाँ पर तीन अवयव है, यहाँ पर पांच अवयव हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ज़ीरो इन ये यहाँ पर plus zero one two zero one two, इसको जोड़ करके हम लिख देंगे zero one two one two three. अगर वन प्लस टू थ्री है तो थ्री में से थ्री माइनस किया तो हम यहाँ पर ज़ीरो लिखेंगे। इसी तरह से टू ज़ीरो एंड वन। इसी तरह से हम इंटू के लिए लिखेंगे, इंटू के लिए इंटू मॉडुलस थ्री, ये प्लस मॉडुलस थ्री। और मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था स्टूडेंट्स कि ये ये जो योग मॉडुलस होता है इसका मतलब होता है कि a plus b is equal to a plus b if a plus b is less than यहाँ पर थ्री, इस वाले वीडियो में थ्री है और इस वाले वीडियो में लेस देन फाइव है।
और A plus B is equal to A plus B minus three if A plus B is greater than equal to three हो, इस वाले वीडियो के लिए। तो यहाँ पर हम zero one two zero one two into करेंगे, ज़ीरो को इन सबसे ज़ीरो करेंगे, इन सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आएगा, वन को करेंगे तो वन टू, टू को करेंगे तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, फोर में से थ्री गया तो वन। तो ये हमारे पास में दोनों की टेबल आई। अब इस वाले टेबल में आप देखेंगे कि ये क्रम विनिमय ग्रुप है प्लस के लिए, इसी तरह से ये क्रम विनिमय ग्रुप है इंटू के लिए, नॉन जीरो के लिए, जीरो के लिए हम इसमें से नहीं लेंगे। और यहाँ पर जो इन्वर्स है वन का तो टू है और टू का हमारे पास में वन है, तो इन्वर्स भी इसमें उपस्थित है। आइडेंटिटी हमारी वन है। ये मैंने आपको कैसे वन आएगी ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जैस जो लाइन यहाँ पर लिखी हुई है सेम वैसी लाइन जहाँ होगी उसके लेफ्ट में जो एलिमेंट है वो आइडेंटिटी होता है। तो ये इंटू के लिए आइडेंटिटी वन है और प्लस के लिए आइडेंटिटी हमारा कितना है, ज़ीरो है। तो इस तरह से हम इस पूरे सवाल को, ये जो रिंग है पहले इसको रिंग की सारी डेफिनेशन को प्रूव करेंगे एग्जाम में, केवल रिंग नहीं उसके साथ में अगर हमको इस, इस सवाल को इंटीग्रल डोमेन भी प्रूव करना है तो इंटीग्रल डोमेन प्रूव करने के लिए हम इस सारणी से क्या, इस वाली सारणी से हमने क्या देखा कि A and B is element of R है, केवल कब, if and only if A into B योग into modulus three is equal to zero कब है, दैट इम्प्लाइज ए बराबर ज़ीरो है या बी बराबर ज़ीरो है। और ये हमारे पास में रिंग विदाउट ज़ीरो डिवाइज़र ही इंटीग्रल डोमेन होता है, ये मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था। तो ये ये वाला सवाल और ये वाला सवाल, ये दोनों हमारे रिंग भी हैं, इंटीग्रल डोमेन भी हैं और Field भी हैं। तो इंटीग्रल डोमेन और Field जो है वो हमारे पास में केवल प्राइम नंबर से ही आते हैं, जो जैसे कि यहाँ पर ये थ्री है, ये प्राइम नंबर है, ये जो योग मॉडुलस यहाँ फाइव है। तो ऐसा भी एक सवाल आगे मैं आपको कराऊंगी जिसमें कि कोई भी ऐसा समुच्चय जिस समुच्चय में जितने भी अवयव हैं और योग मॉडुलस पी या एम जो भी दे रखा है वो प्राइम नंबर है, तभी वो Field या इंटीग्रल डोमेन होता है। तो इस तरह से मैंने आपको students integral domain, field, group इन सब की परिभाषाएं विद examples आपको करा दी हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इन सब के जो रिंग की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं और जितनी थ्योरम्स हैं वो स्टार्ट कराऊंगी। Thank you.